मुकेश खन्ना अपने जमाने के एक मजह हुए कलाकार थे जिन्होंने अपने दोर में खूब नाम और शोहरत भी कमाया ये एक अच्छे कलाकार होने के साथ साथ एक अच्छे निर्माता भी थे लेकिन इन सब के बावजूद मुकेश खन्ना बरबाद हो गे आवोमन मुकेश खन्ना के नाम का अगर जिक्र कही पर भी किया जाता है तो सबसे पहले उनके किये हुए किरदार सामने आजाते हैं जैसे की महाबारत में भिशम पितामा वाला किरदार और शक्तिमान का किरदार हाला कि टीवी की दुनिया में इन्होंने अपना नाम तो कमाई था साथी बॉलवर्ड फिल्म इंडश्टी में भी इन्होंने कई सारी हिट फिल्मों में काम किया अपनी दमदार अवाज और बहतरीन डायलोग बाजी के बावजूद भी मुकेश खना का सितारा क्यों नहीं चल पाया इसके पीछे भी ये कारण है बात उस दोर की है जब मुकेश खना ने 10-12 फिल्में कर ले थी और बलवर्ड फिल्म इंडश्टी में अपना नाम कमाने के लिए काफी स्टगल भी कर रहे थे और उन्हें काम्याबी मिल भी रहे थी मुकेश खना की बढ़ती हुए लोग प्रता को देखते हुए उन्हें कई सारे बिग्यापन भी मिले थे और 10-12 फिल्में करने के बाद उन्होंने 2-4 एडवर्टाइस्मेंट भी कर ली थी और उसी दोरान उनका एक बिग्यापन भी काफी ज़्यादा मशूर था जिस बिग्यापन में वो सीडियों से उतर रहे होते हैं और उनके आसपास लड़किया खड़ी होती हैं यह एड उस जमाने का काफी ज़्यादा मशूर एड था जिसकी चर्चाएं अकसर मुकेश खना को लेकर की ही जाती थी इस एड की बढ़ती हुए लोग प्रता को देखते हुए थेटर में जब फिल्में चला करती थी तो बीच में इस एड को भी दिखाया जाता था और इसी एड को लेकर बवाल मचा इस पूरे वाके का जिकर करते हुए मुकेश खना ने पौंदा टॉक शो में सारी बाते बताई थी मुकेश खना कहते हैं कि एक शक्ष मेरे पास आता है और वो कहता है कि थेटर में अमता बच्चन के साथ कई लोग मौजूद थे और वो पोपकॉन खा रहे थे अमता बच्चन ने जब आपका वो सीड़ी हो वाला एड देखा तो उनके मूँ से ये निकला की साला कोपी करता है जार सी बात है अमता बच्चन उस जमाने के बहुत बड़े सूपरस्टार थे और उनका ये बयान जल्दी मीडिया की सुर्ख्या भी बन गया मीडिया में जब इस बात की चर्चाए होने लग गई तो इसका असर मुकेश खना के फिल्मी करियर पर भी पड़ा और उन्हें फिल्में मिलना बंद हो गई अब मुकेश खना को इस बात पर यकीन नहीं हुआ लेकिन उन्होंने कर्फर्मेशन करने के लिए एक बार फिर से उसी सक्ष दे दुबारा पूछा क्या सच में अमताब बच्चन ने उनके लिए ये बात कही थी उस सक्ष ने बिल्कुल सही जवाब दिया और कहा कि हाँ मुकेश खना को इससे गहरा जटका लगा मुकेश खना आगे ये भी बताते हैं कि इस गड़ना के बाद मैंने चार फिल्में की लेकिन वो चारों फिल्में फलोप सावित हुए कई लोगों ने उन्हें ये कहकर ट्रॉल करना शुरू कर दिया कि वो तो अमताब बच्चन की कोपी करते हैं और कई लोगों ने यहां तक कहा कि मुकेश खना इसलिए ने चला क्योंकि अमताब की वो कोपी किया करता था ये बात मुकेश खरना को बहुत जादा बुरी भी लगी और उन्हें कई बार मीडिया में ये भी कहा कि ऐसा कुछ नहीं है मैं किसी की भी कॉपी नहीं करता हूँ हाला कि अमताब बच्चन के वो तीन शब्द मुकेश खरना का करियर तबा कर देंगे ये किसी ने कलपना तक नहीं की थी लेकिन ऐसा साबित हुआ मुकेश खरना को आने वाले समय में फिल्में मिलना बंसी हो गई और धीरे धीरे उनके करियर का गराफ नीची आने लग गया वो एक फ्लॉप हीरो बंते नजर आये और धीरे धीरे वो इंड़स्टी को अलविता गह गए हलाकि साल दो साल बाद उनकी एक आदी फिल्में रिलीज हो जाये करती थी लेकिन बाद में जब उन्होंने टीवी की दुनिया में अपना रुख किया तो उन्होंने खोब लिकुपरता हासिल की ऐसे की महाबारत और शक्ती मान लेकिन उनका सपना था कि वो बॉल्वर फिल्म अंड़स्टी के एक बड़े सूपरस्टार बने लेकिन उनका सपना अमता बच्चल के उन तीन शब्दों से चूर चूर हो गया यहाँ पर हम आपको इस बात की जनकारी देना चाहेंगे कि मुकेश खना इकलोते ऐसे शक्ष नहीं थे जिर को लेकर अमताब के करियर से कंपेर करने की कोशिश की गई हो यहाँ पर हम आपको इस बात की जनकारी देना चाहेंगे कई लोगों ने ये भी अनुमान लगाया था कि ओशू की शरण में अगर विनोत खरना नहीं जाते तो शायद अमताब बच्चन इतने बड़े सूपरस्टार नहीं बन पाते खेर मौजूत दोर में अमताब बच्चन और मुकेश खरना दोनों ही लाइम लाइड में बने रहते हैं एक तरफ जहां अमताब बच्चन फिल्मों पे फिल्मे किये जा रहे हैं दूसरी और सोचल मीडिया के माध्यम से मुकेश खरना भी अपने बातों को अपने फैंस के सामने शेयर करते ही रहते हैं